उत्तर प्रदेश में फिर से एक बार योगी सरकार बनने जा रही है। होली के बाद मुख्यमंत्री पुनः एक बार शपथ लेंगे, लेकिन जो जनपद की एक सबसे छोटी इकाई होती है, जिला अध्यक्ष से हम बात करेंगे कि क्या कुछ रहा इस चुनाव का जो परिणाम मिला चित्रकूट जनपद में, उसके क्या कारण रहे और क्या ऐसे कारण रहे जिससे कहीं एक सीट पर इनको पराजय का सामना भी करना पड़ा है। स्वागत है अध्यक्ष जी आपका fullstop में।
धन्यवाद सौरभ जी।
अध्यक्ष जी, क्या कारण रहा हिंदू एकता मंच का आयोजन हुआ, बूथ तक आपके कार्यकर्ता, पन्ना प्रमुख आपका, इतना विशाल संगठन, उसके बावजूद जो चित्रकूट की विधानसभा आप हार गए, क्या कारण था?
चित्रकूट की विधानसभा में हमको पर्याप्त वोट मिला, लेकिन चुनाव हम हारे।
जी जी।
निश्चित तौर पर पिछली बार से कुछ कम वोट मिला। एक तो वोटों का जो ध्रुवीकरण हुआ, जो सामाजिक समीकरण यहाँ पर बना, वो एक बड़ा कारण रहा।
जी जी।
और उसके साथ साथ कहीं ना कहीं एक हमेशा जो रहता है एंटी इनकम्बेंसी, उसको पाटने का बड़ा प्रयास किया गया।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब एक धारणा बन जाती है लोगों को, और कई बार गाँव से, गलियारे से, जनता से एक बात ही यही निकल करके आती रही। और मुझे तो लगता है कि यही एक बड़ा कारण रहा कि उस एंटी इनकम्बेंसी को कहीं ना कहीं दूर नहीं कर पाए हम लोग। और सरकार ने जिन कामों को किया, उन कामों को भरसक प्रयास किया गया कि नीचे तक वो पहुँचे, लोग उनको जाने।
नहीं अध्यक्ष जी, आप एंटी इनकम्बेंसी की बात कर रहे हैं, हम भी जनता के पास जाते थे, जनता तो कहती थी कि एक बार भाजपा सरकार फिर आनी चाहिए, फिर क्या कारण था, कैसे एंटी इनकम्बेंसी?
यही एंटी इनकम्बेंसी यही कि भारतीय जनता पार्टी ने इतने काम किए थे, सरकार ने इतने काम किए थे, लोगों को प्रधानमंत्री आवास मिला, शौचालय मिला, रसोई गैस मिली, बिजली का कनेक्शन मिला, किसान सम्मान निधि मिली, वृद्धा विधवा पेंशन मिली, विकलांग पेंशन मिली, तमाम सारी सुविधाएँ सरकार ने देने का काम किया। और लोगों को ये लगता था कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, लेकिन एक ऐसा लोगों ने एक अफवाह ऐसी फैली कि लोगों को प्रत्याशी के प्रति तमाम सारी ये बातें आई कि प्रत्याशी के बारे में जैसा तमाम समाचार आ रहा है, तो उसमें आया तो प्रत्याशी के बारे में लोगों ने बना लिया कि यार प्रत्याशी जो है हमको अनिल प्रधान को उन्होंने ये बना लिया कि बिल्कुल नया है, चेहरा है, युवा है, और ये करके उसके एक धारणा शुरू कर दिया लोगों ने।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और जो जाति समीकरण यहाँ का इस विधानसभा का इतना कठिन है कि यहाँ पर जब ओबीसी, एससी और ये सब मिल करके और एक समाज के लोग जब मिल करके किसी दल में जाते हैं तो उसकी विजय हो जाती है।
हम्म
फिर भी भारतीय जनता पार्टी को सभी जातियों का वोट मिला, सभी वर्गों का मिला, सभी क्षेत्रों से मिला, लेकिन वोट हमारा कम हो गया।
बिल्कुल। लेकिन आपके प्रत्याशी के खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी रही, उसके व्यक्तिगत कारण कहीं ना कहीं प्रत्याशी हैं।
अब ये इसके बारे में बहुत कुछ तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं तो कुछ ऐसा लगता है कि ज़रूर ऐसी कोई कहीं रह गई कि हम सरकार की उन बातों को उन क्षेत्रों में नहीं पहुँचा पाए, या वो पहुँची नहीं, या लोगों ने उसको संज्ञान नहीं किया, या प्रत्याशी से उनकी कोई नाराज़गी रही, क्या रहा, ये कुछ अभी बहुत स्पष्ट नहीं है।
जब जनता के बीच चर्चा का विषय बन जाता है, उन्होंने अपने साक्षात्कार में भी माना था, कहा गया था कि आप अखबार पढ़ते हुए निकलते हैं, तो राजनीति में लोक व्यवहार को तो आप मानते हैं, नेता आप भी हैं।
जी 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 जी।
लोक व्यवहार की ये छोटी सी कमी जन चर्चा का इतना बड़ा विषय बनी कि जहाँ नब्बे हज़ार मिला था वहाँ से तिरासी चौरासी हज़ार में आ गए और एक लाख पार का आपका टारगेट था।
बिल्कुल एक लाख पार का हमारा टारगेट था, लेकिन कहीं ना कहीं कोई कमी रह गई। निश्चित तौर पर ये निश्चित है कि जबकि हमने बूथ तक के हमारे बहुत सारे कार्यक्रम हुए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने बूथ अध्यक्षों से सीधा संवाद किया, हमारे शक्ति केंद्र के संयोजकों का सम्मेलन हुआ और तमाम प्रकार से गृह मंत्री अमित शाह जी का संबोधन उन सबको मिला, माननीय प्रधानमंत्री जी की जनसभा हुई मंझनपुर में, यहाँ से बहुत सारे पहली बार रिकॉर्ड, यहाँ से हमारे यहाँ 120 बसों से लोग गए, उसके अलावा छोटी गाड़ियाँ गईं, 400-500 छोटी गाड़ियाँ गईं, लेकिन तमाम सारे लोग वहाँ प्रधानमंत्री को सुनने गए और बड़ा उत्साहित थे कि वोट मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं कोई अब ये समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ ये कमी रह गई कि जिसके कारण से दस हज़ार वोट हमारा कम हो गया इस बार।
बिल्कुल। और ये देखा जाता है आमतौर पर कि भारतीय जनता पार्टी एक वैचारिक दल के रूप में मान मानी जाती है और आदर्श आचार संहिता जो लगातार इस दल में लागू रहती है संगठन में, ये पहली बार देखने के लिए मिल रहा है कि कुछ बड़े नेता सोशल मीडिया पर सीधा आरोप आप पर लगा रहे हैं। आपने पोस्ट डाली थी सोशल मीडिया में, एक नेता उन्होंने लिख दिया कि जीती बाजी हार गए, ऐसा।
अब कौन कैसा है अब इसके बारे में तो मैं बहुत कुछ टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन निश्चय तौर पर जिन्होंने ये लिखा कि जीती बाजी हम हार गए, उनका लिखने का मकसद क्या था ये तो मैं नहीं समझ सकता, लेकिन जो उन्होंने लिखा और उसके प्रति जो लोगों ने लिखा उसको ज़रूर देखा है मैंने।
जी जी।
तो ये जीती बाजी हम कहाँ हार गए, हमारी तो प्रदेश में सरकार बनी है, प्रदेश में हम पहली बार सैंतीस सालों बाद कोई सरकार रिपीट हुई है, ये हमारी बड़ी जीत है।
बिल्कुल।
एक छोटी हार हम यहाँ हारे हैं, हम करबी विधान की चित्रकूट विधानसभा हारे, लेकिन हम हारे तो उस हार को भी हमने स्वीकार किया है और उस जीत को भी हमने स्वीकार किया है। इस हार के सामने वो बड़ी जीत है, उस जीत की खुशी भी हम सबको मनानी चाहिए और हम सब मना भी रहे हैं।
बिल्कुल।
पूरा प्रदेश नहीं पूरा देश इस बात की खुशी मान, मना रहा है और देश ही नहीं विदेशों में भी लोग खुश हैं कि उत्तर प्रदेश में फिर से योगी सरकार बनी है और उस जीत की खुशी का इजहार हम इसी कारण केवल नहीं कर सके। लेकिन अगर कोई चैनल एक खबर अपनी चला रहा है और उस खबर के माध्यम से उन्होंने चलाया कि जीत की कहानी जिला अध्यक्षों की जुबानी, तो वो केवल चित्रकूट विधानसभा का कार्यक्रम नहीं था, सारे जिला अध्यक्षों का कार्यक्रम था उसमें और सभी पूरे प्रदेश के सभी जिला, कई जिला अध्यक्ष ऐसे हैं, कई जिले ऐसे हैं जहां पर सबकी सब सीटें जीती हैं, पूरा स्वीप किया है हमने। तो उसके आधार पर तो हम जीत की ही बात करेंगे ना, जब प्रदेश स्तर पर बात करेंगे, जब हम जिले स्तर पर बात करेंगे तब हम एक विधानसभा जीते भी हैं तो हम हारने की ही केवल चर्चा नहीं करें।
हम्म।
उनके मन में केवल एक विधानसभा होगी, हो सकता है वो एक विधानसभा के नेता हों, हो सकता है वो अपने आप को केवल इस विधानसभा में ही सीमित रखते हों, तो इस विधानसभा में वो सीमित रखते हैं तो उस जिलाध्यक्ष की बात का वो खंडन करते हैं, तो उनकी बात पर क्या हो सकता है?
बिल्कुल। हो सकता है कि बात आप कर रहे हैं तो ये भी हो सकता है कि शायद संगठन की अंदरूनी आपकी लड़ाई हो, किसी को जिलाध्यक्ष बनना हो, किसी को उपाध्यक्ष बनना हो, किसी को संगठन में कोई बड़ा पद चाहिए हो।
ये तो स्वाभाविक चीज़ है, ये तो अमूमन रहता है और निश्चित तौर पर ऐसा भी कुछ हो सकता है, तो वो है तो उसके लिए वो काम करना चाहिए, लेकिन इसके लिए संगठन बदनाम होता है। इस तरह की बात करना कि जीती बाजी हार के जिलाध्यक्ष जी गुनगुना रहे हैं, मस्त मस्त गुनगुना, भाई जिलाध्यक्ष जी काहे में मस्त मस्त गुनगुना रहे हैं? जिलाध्यक्ष तो जो जीते हैं उसकी भी बात कर रहे हैं, जो प्रदेश में हमारी सरकार बनी हम उसकी भी बात कर रहे हैं, और जब करबी विधानसभा की बात होगी तो उसमें हम हार हार स्वीकार करते हैं, हम हारे हैं, निश्चित तौर पर यहाँ पर हमारे हैं, उसका गम है।
बिल्कुल।
इसी कारण से हमारा कार्यकर्ता मन महसूस करके रह गया। जीत की खुशी जो प्रदेश में हुई है, जो सैंतीस सालों के बाद हम जीत करके आए हैं, जिसका हमको जश्न मनाना चाहिए था, उस चित्रकूट विधानसभा में नहीं मना। मानिकपुर विधानसभा में हमारे मंडल मंडल में उसका जश्न मना है यहाँ, लेकिन यहाँ कोई हिम्मत नहीं कर पाया।
बिल्कुल।
मन इसके अंदर से आता है यार हम इस विधानसभा को हारे हैं, तो उस हार को भी हमने स्वीकार किया है, लेकिन प्रदेश में हम जीते हैं, उस जीत के पर भी हम खुश हैं और उस जीत की खुशी भी मना मना सकते थे हम, इसी कारण केवल नहीं मनाए हैं, तो ये भी बात है।
और अगर ऐसा अंदरूनी कलह रहेगा तो 2024 आप कैसे जीतेंगे?
नहीं, अंदरूनी कला है कुछ नहीं रहेगा, मुझे तो नहीं लगता। कुछ ऐसा होता है कि जब कोई व्यक्ति ज़्यादा कहीं नुकसान होता है, हार होती है, तो कुछ उस मन में बातें आती हैं, भाव आते हैं, कुछ सुन करके समझ करके आते हैं, तो ऐसा कुछ लिखा किसी ने तो उससे मुझे अंदरूनी कलह की कोई बात नहीं लगती है।
तो क्या chandraprakash khare को बोलना इतना सरल है कि आप बाहुबली नहीं हैं या शायद एक बड़े उस जाति विशेष वर्ग से नहीं आते हैं जिसका लोग बाहर समाज में लोहा मानते हों, तो क्या आपको ऐसा देख कर के सीधे बोल दिया जाता है, सीधा हमला बोल दिया जाता है?
अब ये इसके विषय में मैं क्या बताऊं, वो खुद ही बता सकते हैं।
जी जी।
और मैं तो संगठन का कार्यकर्ता रहा हूं शुरू से। संगठन ने जो कुछ चाहा, जिस तरह से संगठन ने काम करने का कहा, जो ऊपर से निर्देश आए, उन्हीं का मैंने केवल पालन किया है और अभी भी वही कर रहा हूँ, वही आगे करता रहूँगा। जब तक मैं अध्यक्ष हूँ तो अध्यक्ष हूँ, संगठन मुझे ये दायित्व दिए है तो मैं जिलाध्यक्ष हूँ। जिस दिन संगठन दूसरे को बना देगा उस दिन से जो अध्यक्ष रहेगा उसके हिसाब से हम सब काम करेंगे, उसके नेतृत्व में काम करेंगे।
अब बगल की विधानसभा एक नया प्रत्याशी आता है, वो आप जीत लेते हो।
नया प्रत्याशी पुराना प्रत्याशी का विषय नहीं था। अब जनता के ऊपर भी बातें रहती हैं। जनता ने उस प्रत्याशी को वहाँ की स्वीकार किया, वो चुनाव जीत गए। यहाँ निश्चित तौर पर जनता ने इस प्रत्याशी को स्वीकार नहीं किया या हमारे पार्टी के काम को स्वीकार नहीं किया, हम चुनाव हार गए। तो प्रत्याशी के बारे में जैसे तमाम सारे लोग परिवर्तन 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 की बात करते हैं, अभी भी लोगों से बात करिए तो लोग कह देते हैं कि प्रत्याशी दूसरा होता। अरे प्रत्याशी दूसरा होता तो वो कोई विषय नहीं होता। हमको तो हर हाल में अपने जो भी टिकट मिल गया उसके बाद सब खत्म हो जाता है ना। तो जो भी जिसको टिकट मिल गया उसी के लिए सबको काम करना चाहिए, किया सबने, और काम करने में कहीं ना कहीं कमी रह गई तभी तो हम चुनाव हारे। तो ये सोच का अंतर हो सकता है।
बड़ा करीबी मामला रहा मानिकपुर विधानसभा में भी, और सपा जिलाध्यक्ष का कहना है कि 1000 वोट से हम हराए गए हैं।
ऐसा तो भारतीय जनता पार्टी नहीं, भारतीय जनता पार्टी के तमाम विधायक 200-300 वोट से भी हारे हैं।
जी जी।
और 200-300 वोट उन वोटों से ही कहीं कहीं कुछ विधानसभा हम हार गए, उनसे कम में हारे हैं जितना हमको पोस्टल बैलेट से मत मिला है। अगर पार्टी को बेईमानी करना कराना होता तो वहाँ पर बेईमानी करा सकती थी, पार्टी को बेईमानी करना होता तो यहाँ पर भी बेईमानी कर सकती थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी स्वच्छ राजनीति करने वाली पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी स्वच्छता की राजनीति करती है। भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल पारदर्शी तरीके से चुनाव को कराने का काम किया है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कहीं यह प्रदर्शित नहीं हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी ने कहीं पक्षपात किया है। भारतीय जनता पार्टी के इस पूरे कार्यकाल में और इस चुनाव के दौरान जितनी मेहनत भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने की थी, समाजवादी पार्टी के लोग तो जो जब कोरोना काल आया तो सब घर में दुबके रहे, जब सेवा करने का मौका आया तो घर में दुबके रहे। अगर कहीं समाज में निकल करके उस समय भी काम करने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने काम किया है। और लगातार पूरे समय तक चुनाव के समय भी जितने कार्यक्रम बूथ स्तर से लेकर के शक्ति केंद्र, मंडल, जिला और क्षेत्र पर हमने आयोजित किए हैं, जितनी रैलियां हमने आयोजित की हैं, शायद सपा ने नहीं किया। हम लोग लगातार जनता के बीच जाते रहें। नहीं, दोबारा जो सरकार रिपीट हुई है ऐसा होता नहीं है। सैंतीस सालों बाद ऐसा हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार रिपीट हुई है, तो ये भारतीय जनता पार्टी के काम की बदौलत हुआ है। निश्चय तौर पर प्रत्याशियों का असर भी थोड़ा बहुत होता है, व्यक्तिगत असर प्रत्याशी का भी होता है। मानिकपुर में भी वहाँ के प्रत्याशी करा होगा, वहाँ अपना दल का प्रत्याशी था, नया चुनाव चिन्ह था, कप प्लेट था। इस कारण से अगर वहाँ भारतीय जनता पार्टी के कमल चुनाव चिन्ह से कोई प्रत्याशी होता तो मुझे तो नहीं लगता कि वहाँ का अंतर बहुत विकराल होता। ये एक हज़ार का नहीं, दस हज़ार का से क्या एक लाख का अंतर हो जाता।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अभी शीघ्र ही चार छः महीने बाद आपके सामने एक बड़ी चुनौती आने वाली है, नगर पालिका का चुनाव आ जाएगा, क्या तैयारी है उसके लिए?
अब नगर पालिका की तैयारी हम लोग अब प्रारंभ करेंगे। अभी तो एमएलसी का चुनाव है, उसकी तैयारी हमारी प्रारंभ है। उन्नीस तारीख को नामांकन है और नामांकन की अंतिम डेट उन्नीस है, उन्नीस को ही संभवतः हमारा नामांकन होगा। इसके बाद अभी तो एमएलसी की चुनाव की तैयारी, उसके बाद नगर पालिका की तैयारी होगी। नगर पालिका का भी ए, सीमा विस्तार भी हुआ है, उस हिसाब से वार्ड कहाँ कहाँ बने अभी उसकी पूरी जानकारी भी ठीक प्रकार से नहीं हो पाई है। और नगर पालिका की चुनाव की तैयारी करेंगे, नगर पालिका में भी भारतीय जनता पार्टी विजयी होगी।
अच्छा, तो उत्तर प्रदेश की ये दूसरी योगी जो सरकार है उससे आप क्या अपेक्षा करेंगे अपने चित्रकूट विधानसभा के लिए, चित्रकूट जनपद के लिए क्या नए विकास के कार्य हो सकते हैं?
चित्रकूट का विकास माननीय योगी जी लगातार कर रहे हैं और चित्रकूट के विकास के लिए काफ़ी सारा धन दिया भी गया है और बहुत कुछ यहाँ लगा भी है और हुआ भी है जो दिखाई पड़ रहा है। रामघाट में लेजर शो हो, रामघाट में मंदाकिनी पर जो ब्रिज बना, फुट ओवर ब्रिज बना, राम मंदा रामघाट का सुंदरीकरण, परिक्रमा मार्ग का सुंदरी सुंदरीकरण और जो वहाँ रामायण दर्शन करके जो बनाया गया है वह स्थान केंद्र, और इसके साथ साथ चित्रकूट को जगह जगह से जोड़ने के लिए जो सुविधाएँ दी जा रही हैं, बसों के माध्यम से जोड़ा जा रहा है, ट्रेन के माध्यम से भी जोड़ा जा रहा है। उसके साथ वाल्मीकि आश्रम का विकास, मड़फा का विकास, तुलसी तीर्थ का विकास। अभी तुलसी तीर्थ के बड़े विकास की आवश्यकता है कि वहाँ से अलग से जो रोड और बंधा बना करके है वो भी प्रस्तावित है और माननीय मुझे लगता है कि सरकार में वो भी एक बड़ा काम यहाँ चित्रकूट जनपद के लिए होगा। और इसके अलावा भी अन्य तमाम धार्मिक स्थल हैं जिनको पर्यटन तीर्थ के पर्यटन क्षेत्र के हिसाब से पर्यटक वहाँ पर आएँ, इसकी सुविधा के हिसाब से वहाँ पर रास्तों का निर्माण और वहाँ पर आने जाने की सुविधा और रोपवे जो है अभी हमारे यहाँ हनुमान धारा में लगा और हनुमान धारा मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने लगाया, लेकिन उत्तर प्रदेश ने लक्ष्मण पहाड़ी में लगाया। वाल्मीकि आश्रम में भी रोपवे लगवाने की बात माननीय मुख्यमंत्री जी ने कही है और इसके चित्रकूट के सभी तीर्थों का विकास और अधिक मात्रा में होगा।
अच्छा, एक अंतिम सवाल, अपनी ही सरकार में आप भ्रष्टाचार के खिलाफ कैसे लड़ेंगे? पंचायत स्तर में सचिव हैं, बहुत सारे ऐसे अधिकारी हैं जो भ्रष्टाचार में संलिप्त पाए जाते हैं, क्या कुछ दिखे दिखेगा वो जोश?
बिल्कुल दिखेगा, अगर तथ्यात्मक रूप से किसी की कोई शिकायत करेगा उस पर पूरी मदद रहेगी और हम लोग उस पर जांच कराकर उस पर कार्रवाई कराने का काम करेंगे और किया भी है। इसके पहले के भी कई उदाहरण हैं, कई जगह के भ्रष्टाचार हम लोगों ने कुछ अलग तरीकों से भी ख़त्म कराने का काम किया। हम तो कई बार जब आता है कोई कहता है कि फला अधिकारी पैसा मांग रहा है तो मैं तो कहता हूँ कि भैया पैसा दो, पहले से बताओ, एक बार उससे बात करता हूँ, उससे कहता हूँ कि भैया ठीक है जाओ पैसा दे के काम करा लो, और कराता है।
तो मतलब योगी 2.0 में आप बुलडोजर चलाएंगे भ्रष्टाचार पर?
बिल्कुल बुलडोजर चलेगा भ्रष्टाचार पर, और अगर कोई ऐसा अधिकारी कर्मचारी कोई भी हम लोगों की समझ में आता है और निश्चित तौर पर उस पर सख्त कार्रवाई कराने का काम हम सब करेंगे।
तो ये हमें बात करते करते पसीना भी आ गया है, लेकिन भ्रष्टाचारियों को भी पसीना आ जाना चाहिए, क्योंकि भाजपा के जिला अध्यक्ष ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि जो भ्रष्टाचारी हैं, जो अफसर हैं, जो भ्रष्टाचार पर संलिप्त रहते हैं, उन पर बुलडोजर चलेगा और विकास अपनी गति से लगातार चलेगा।